साथियों नमस्कार, स्वागत है आपका अपने चैनल Success Junction एक कदम सफलता की ओर में। और हम लेकर के आ गए आपके लिए mppsc 2020 और 2021 की दृष्टि से अति महत्वपूर्ण आपका टॉपिक है यूनिट वन का मध्य प्रदेश जीके यानी कि mpgk के महत्वपूर्ण प्रश्न। प्रश्न ऐसे जो परीक्षाओं में आ चुके हैं, जैसे कि व्यापम ने जिनको कवर किया है, ठीक है, और MP POLICE अन्य सभी परीक्षाओं जिसमें आ चुके हैं। और आपकी परीक्षाओं की दृष्टि से जो महत्वपूर्ण प्रश्न बने हैं, कुछ नए प्रश्न जो हैं और कुछ ऐतिहासिक प्रश्न जो नए बनकर के आपके सामने आएंगे, ऐसे प्रश्नों को यहाँ पर कवर किया जाएगा। जैसा कि आपको पता है mpgk आपके एग्जाम का वन बाई थर्ड पार्ट यानी कि लगभग तीस प्रश्न आपको यहाँ पर mpgk को देखने को मिलने वाले हैं सारी यूनिट को मिला करके। तो mpgk आपको बहुत अच्छी कर लेनी है, तो बीस प्रश्न आपके सामने आने वाले हैं। कितनी अच्छी आपकी तैयारी है mpgk की, आपको यहाँ पर खुद ये चेक करना है। आपको बीस में से कितने नंबर आए हैं ये भी आपको कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बताना है, ठीक है। इससे ये होगा आपको पता चलेगा आपकी तैयारी किस लेवल पर चल रही है और अन्य विद्यार्थियों की तैयारी किस लेवल पर चल रही है। तो चलिए बिना समय गंवाए हुए शुरुआत करते हैं mpgk का प्रैक्टिस सेट नंबर दो। पहला प्रश्न देखते हैं। देखिए तो पहला प्रश्न है, राखी की चुनौती के रचयिता कौन है? जैसा कि आपको पता है लेखक से यहाँ पर प्रश्न पूछ लिया जाता है, जो भी मध्य प्रदेश के लेखक होते हैं। तो राखी की चुनौती की रचना किसने की है ये आपसे पूछा जा रहा है। सुभद्रा कुमारी चौहान, माखनलाल चतुर्वेदी, फिराक गोरखपुरी या फिर इनमें से कोई नहीं। चलिए आंसर देखते हैं। सही आंसर है ए, यानी कि सुभद्रा कुमारी चौहान ने राखी की चुनौती नामक यहाँ पर रचना की रचना की है। देखिए पूरी जानकारी आपको देते हैं। तो राखी की चुनौती सुभद्रा कुमारी चौहान द्वारा लिखित वीर रस से परिपूर्ण कहानी है। तो आपको ये याद रखना है कि ये जो कहानी है वो वीर रस से परिपूर्ण है और जो सुभद्रा कुमारी चौहान है वो वीर रस की कवि हैं। इन्होंने जितनी भी कविताएं या फिर कहानियाँ लिखी हैं वो सब वीर रस से परिपूर्ण कहानियाँ लिखी हैं, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं, अगला प्रश्न देखते हैं। ग्वालियर घराना भारत का सबसे पुराने घरानों में से एक है। यह शास्त्रीय संगीत के किस क्षेत्र से संबंधित है? कौन सा ऐसा क्षेत्र है जो ग्वालियर घराने में गाया जाता है सबसे ज़्यादा? ध्रुपद, ख्याल, ठुमरी या फिर तराना। चलिए आंसर देख लेते हैं। सही आंसर बी, यानी कि जो ख्याल गाना, ख्याल गायकी है वो सबसे ज़्यादा ग्वालियर घराने से संबंधित है। चलिए इसके बारे में कुछ जानकारी आपको देते हैं और कौन से कवि कौन से गायक हैं जो ग्वालियर घराने से संबंधित हैं ये भी आपको बताते हैं। देखिए ग्वालियर घराना ख्याल नामक शास्त्रीय संगीत से संबंधित है। इसके सबसे प्रसिद्ध कवि तानसेन हैं जो ग्वालियर शहर से हैं। इन पर ग्वालियर में ही जो यहाँ पर इनका मकबरा भी बना हुआ है और ग्वालियर के बेहट क्षेत्र के निवासी थे कौन? तानसेन। तानसेन के बारे में आपको सब कुछ पता ही है, अकबर के नौ रत्नों में से एक थे। रामतनु पांडे इनका वास्तविक नाम था, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं। याद रखिएगा जो ख्याल नामक गायकी है वो ग्वालियर घराने से संबंधित है। अगला प्रश्न देखते हैं। देखिए तो भरतारी लोकगीत मध्य प्रदेश के किस क्षेत्र में गाया जाता है? लोकगीत आपसे जरूर पूछे जाते हैं और यहाँ पर एक प्रश्न पर आपको गौर करना है, भरथरी नहीं पूछा जा रहा है, भरतारी पूछा जा रहा है, ठीक है। भरथरी तो गुफाओं के नाम है, ठीक है, तो वो सब अलग बात है। भरतारी लोकगीत आपसे पूछा जा रहा है। मालवा, बघेलखंड, बुंदेलखंड या फिर गोंडवाना। चलिए आंसर देख लेते हैं। सही आंसर है ए, यानी कि मालवा से संबंधित है भरतारी लोकगीत। अब देखिए भरतारी क्यों संबंध, कैसे प्रसिद्ध है ये बताते हैं। तो भरतारी लोकगीत मध्य प्रदेश के मालवा क्षेत्र में राजा भरतारी की याद में गाया जाता है। तो मालवा में एक राजा हुआ करते थे जिनका नाम था भरतारी और उन्हीं की याद में जो है भरतारी लोक नृत्य यहाँ पर गाया जाता है। कहाँ पर? मालवा क्षेत्र में, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं, अगला प्रश्न देखते हैं।
तो सचिन तेंदुलकर ने दुनिया का पहला दोहरा शतक मध्य प्रदेश के किस स्टेडियम में लगाया था? Captain Roop Singh stadium, Holkar stadium, Nehru stadium या फिर ग्वालियर अंतर्राष्ट्रीय क्रिकेट स्टेडियम। आंसर देख लेते हैं। सही आंसर है ए, यानी कि कैप्टन रूप सिंह स्टेडियम में विश्व का सबसे पहला दोहरा शतक सचिन तेंदुलकर के द्वारा लगाया गया था। देखिए, कैप्टन रूप सिंह स्टेडियम ग्वालियर का क्रिकेट स्टेडियम है। यहाँ पर फरवरी 2010 में दक्षिण अफ्रीका के खिलाफ सचिन तेंदुलकर ने दोहरा शतक लगाया था। अब देखिए, दो प्रश्न आपसे यहाँ पर पूछे जा सकते हैं। पहला तो सचिन तेंदुलकर ने दोहरा शतक कहाँ पर लगाया? तो ग्वालियर में। दूसरा, वीरेंद्र सहवाग ने दोहरा शतक कहाँ पर लगाया? तो इन्होंने भी मध्य प्रदेश के होलकर स्टेडियम यानी इंदौर वाले होलकर स्टेडियम में वीरेंद्र सहवाग ने दोहरा शतक लगाया है और ग्वालियर वाले स्टेडियम में सचिन तेंदुलकर ने दोहरा शतक लगाया है। दोनों प्रश्न आपको याद रखने हैं, कोई भी प्रश्न आपसे पूछा जा सकता है। चलिए आगे बढ़ते हैं, अगला प्रश्न देखते हैं। बिरहा और विदेशिया नामक गायन मध्य प्रदेश के किस क्षेत्र में गाए जाते हैं? बुंदेलखंड, बघेलखंड, मालवा या फिर निमाड़। आइए आंसर देख लेते हैं। सही आंसर है बी, यानी कि बघेलखंड क्षेत्र में बिरहा और विदेशिया नामक गायन गाए जाते हैं। किस तरह के गायन हैं? तो बिरहा और विदेशिया मध्य प्रदेश के बघेलखंड क्षेत्र के गायन हैं। इन दोनों गायनों को प्रेम के लोकगीत के रूप में जाना जाता है, यानी कि प्रेम के लिए ये दोनों गायन गाए जाते हैं। कौन से? बिरहा और विदेशिया। ठीक है, चलिए आगे बढ़ते हैं, अगला प्रश्न देखते हैं। सिंगा और दालूजी मध्य प्रदेश के किस क्षेत्र के लोक नृत्य हैं? लोक नृत्य कुछ अटपटे से आपसे पूछे जा सकते हैं, लोकगीत वगैरह। अब ऐसे प्रश्न हैं जो यहाँ पर पटवारी ने कवर किए हैं, व्यापम ने कवर किए हैं, तो आपकी परीक्षाओं में भी पूछा जा सकता है, क्योंकि व्यापम वगैरह जो है ना वो ऐसे प्रश्नों को कवर करते हैं जो थोड़ा सा टफ होता है। ठीक है, तो ऐसे प्रश्नों को भी हम यहाँ पर आपके लिए लेकर के आ गए हैं। तो सिंगा और दालूजी मध्य प्रदेश के किस क्षेत्र के लोक नृत्य हैं? निमाड़, बुंदेलखंड, मालवा या फिर बघेलखंड। चलिए आंसर देख लेते हैं। तो सही आंसर है ए, यानी कि निमाड़ क्षेत्र से संबंधित है सिंगा और दालूजी। ठीक है, तो ये महत्वपूर्ण प्रश्न आपकी परीक्षाओं की दृष्टि से बन सकता है। तो देखिए कुछ जानकारी। तो सिंगा और दालूजी मध्य प्रदेश के निमाड़ क्षेत्र के लोकगीत हैं। यह निर्गुणी तरीके के लिए प्रसिद्ध है, यानी निर्गुणी गायन है। कौन से? सिंगा और दालूजी। आपसे पूछा जा सकता है कि सिंगा और दालूजी किस तरह के गायन है, तो आपको बताना है निर्गुणी तरीके के गायन है सिंगा और दालूजी। चलिए अगला प्रश्न देखते हैं। तो देखिए, निम्नलिखित में से कौन सी बोली मध्य प्रदेश के पड़ोसी राज्यों की नहीं है? यानी इनमें से ऐसी कौन सी बोली है जो मध्य प्रदेश के पड़ोसी राज्यों में नहीं बोली जाती है? ब्रजभाषा, कोरकू, गोंडी या फिर मैथिली। आइए आंसर देख लेते हैं। सही आंसर है डी, यानी कि जो मैथिली बोली है वो मध्य प्रदेश के आसपास के क्षेत्रों में नहीं बोली जाती। बाकी ये तीनों बोलियां जो है वो मध्य प्रदेश के आसपास क्षेत्रों में बोली जाती हैं। तो मैथिली कहाँ पर बोली जाती है? तो मैथिली बोली नेपाल के तराई क्षेत्र में और उत्तर बिहार में बोली जाती है। और नेपाल का तराई क्षेत्र और उत्तर बिहार दोनों मध्य प्रदेश से काफ़ी दूर हैं। बाकी आपको पता है ब्रजभाषा उत्तर प्रदेश में बोली जाती है, कोरकू और गोंडी ये भी मध्य प्रदेश के आसपास के ही क्षेत्रों में बोली जाती है। ठीक है, तो मैथिली या फिर जो मैथिली बोली जो है वो नेपाल के तराई में, उत्तर बिहार में बोली जाती है। तो ये यहाँ पर अलग हो जाएगी। अगला प्रश्न देखते हैं।
हिंगलाजगढ़ का किला मध्य प्रदेश के किस जिले में स्थित है? जैसा कि आपको पता है, किले और स्मारक से प्रश्न लगातार यहाँ पर पूछे जाते हैं mpgk में। हर एक एंगल से कवर कर रहे हैं हम आपका mpgk, क्योंकि 30 प्रश्न आपको कम से कम mpgk को देखने को मिलने वाले हैं। बुरहानपुर, मंदसौर, टीकमगढ़ या फिर छतरपुर। आइए आंसर देख लेते हैं। सही आंसर है बी, यानी कि मंदसौर जिले में स्थित है हिंगलाजगढ़ का किला। देखिए तो हिंगलाजगढ़ का किला मध्य प्रदेश के मंदसौर जिले के भानपुर तहसील में नवल गांव के पास स्थित है। तो पूरी जानकारी आपको मिल गई, भानपुर तहसील में नवल गांव के पास हिंगलाजगढ़ का किला स्थित है मंदसौर में। इसका नाम हिंगलाज माता के नाम पर पड़ा है, जो क्षत्रियों की कुलदेवी है। तो आपसे पूछा जा सकता है कि क्षत्रियों की कुल देवी कौन है, तो आपको बताना है हिंगलाज माता जो है वो क्षत्रियों की कुल देवी भी हैं। अगला प्रश्न देखते हैं। तो संध्या अग्रवाल का संबंध किस खेल से है? हॉकी, क्रिकेट, फुटबॉल या फिर वॉलीबॉल? आइए आंसर देखते हैं। सही आंसर है बी, यानी कि क्रिकेट से संबंधित है संध्या अग्रवाल। देखिए तो मध्य प्रदेश से आने वाली संध्या अग्रवाल भारतीय महिला क्रिकेट टीम की कप्तान भी रह चुकी हैं। तो संध्या अग्रवाल का संबंध क्रिकेट से है। ठीक है, चलिए आगे बढ़ते हैं, अगला प्रश्न देखते हैं। प्रादेशिक वित्त आयोग का वर्णन भारतीय संविधान के किस अनुच्छेद में है? दो सौ तैंतालीस जी, दो सौ तैंतालीस एच, दो सौ तैंतालीस आई या फिर दो सौ तैंतालीस जे। चलिए आंसर देखते हैं। तो सही आंसर है सी, यानी कि दो सौ तैंतालीस आई में जो है प्रादेशिक वित्त आयोग का वर्णन है। तो मध्य प्रदेश प्रादेशिक वित्त आयोग का वर्णन भी कहाँ पर होगा? दो सौ तैंतालीस आई में ही किया जाएगा। ठीक है, चलिए आगे बढ़ते हैं। देखिए तो मध्य प्रदेश वित्त आयोग का पहला कार्यकाल क्या था? कब यहाँ पर मध्य प्रदेश में वित्त आयोग ने कार्य करना स्टार्ट किया था? उन्नीस सौ चौरानवे से उन्नीस सौ निन्यानवे, उन्नीस सौ पंचानवे से दो हज़ार, उन्नीस सौ छियानवे से दो हज़ार या फिर उन्नीस सौ संतानवे से दो हज़ार दो। आइए आंसर देखते हैं। सही आंसर है सी, यानी कि उन्नीस सौ छियानवे से लेकर के दो हज़ार तक पहला कार्यकाल था मध्य प्रदेश वित्त आयोग का। देखिए मध्य प्रदेश वित्त आयोग का पहला कार्यकाल एक अप्रैल उन्नीस सौ छियानवे से इकतीस मार्च दो हज़ार तक था। सन दो हज़ार में छत्तीसगढ़ मध्य प्रदेश से अलग हो गया और मध्य प्रदेश में पुनः जो है वित्त आयोग की यहाँ पर जो है गठन किया गया। नए वित्त आयोग का पहला कार्यकाल याद रखिएगा छियानवे से दो हज़ार। चलिए आगे बढ़ते हैं, अगला प्रश्न देखते हैं। मध्य प्रदेश की कौन सी नदी पश्चिम की ओर नहीं बहती है? इनमें से ऐसी कौन सी नदी है जो पश्चिम की ओर नहीं बहती है? माही, ताप्ती, नर्मदा या फिर चंबल। चलिए आंसर देख लेते हैं। सही आंसर डी, यानी जो चंबल नदी है वो यहाँ पर पश्चिम की ओर नहीं बहती है। और आज का आपका प्रश्न भी यही है कि चंबल नदी किस दिशा में बहती है, कमेंट बॉक्स में कमेंट करके आपको बताना है। तो उपरोक्त नदियों में से चंबल नदी पश्चिम की ओर नहीं बहती है, बाकी सभी नदियां पश्चिम की ओर बहती हैं। जैसे कि आपको पता है माही, ताप्ती और नर्मदा ये तीनों नदियां पश्चिम की ओर बहती हैं, अरब सागर में जाकर के गिर जाती हैं। ठीक है, चलिए देखते हैं अगला प्रश्न। किस मध्य किसी मध्य प्रदेश के लेखक ने सॉरी किस मध्य प्रदेश के लेखक ने विकलांग श्रद्धा का दौर के लिए साहित्य अकादमी पुरस्कार जीता था? यानी कि एक यहाँ पर रचना की गई है विकलांग श्रद्धा का दौर, और इसके लिए इन्हें साहित्य अकादमी पुरस्कार दिया गया है। कौन है वो? माखनलाल चतुर्वेदी, अटल बिहारी वाजपेयी, मैथिली शरण गुप्त या फिर हरिशंकर परसाई। आंसर देख लेते हैं। सही आंसर है डी, यानी कि हरिशंकर परसाई जी को यहाँ पर विकलांग श्रद्धा का दौर के लिए साहित्य अकादमी पुरस्कार दिया जा चुका है। ठीक है, हरिशंकर परसाई मध्य प्रदेश के प्रसिद्ध लेखक थे। उन्होंने विकलांग श्रद्धा का दौर के लिए उन्नीस सौ बयासी का साहित्य अकादमी पुरस्कार जीता था। कब का? उन्नीस सौ बयासी का, ये आपको याद रखना है। हरिशंकर परसाई मध्य प्रदेश के निवासी थे, ये भी आपको याद रखना है। देखिए, ठिठुरता हुआ गणतंत्र के लेखक कौन है? क्योंकि रचनाएं यहाँ पर आपसे पूछी जाती हैं और कुछ ऐसी रचनाएं पूछी जाती हैं जो अलग टाइप की होती हैं और आपको, आपने जिनको कभी पढ़ा नहीं होगा, ऐसी रचनाएं पूछी जा सकती हैं। तो ठिठुरता हुआ गणतंत्र के लेखक कौन है? जयशंकर प्रसाद, हरिशंकर परसाई, फणीश्वर नाथ रेणु या फिर सुमित्रा नंदन पंत। देखिए सही आंसर है बी, यानी कि हरिशंकर परसाई नहीं लिखा है ठिठुरता हुआ गणतंत्र। ठीक है, और ये भारत के प्रसिद्ध लेखक हैं, इनके बारे में पहले भी हम आपको जानकारी दे चुके हैं। ठिठुरता हुआ गणतंत्र के लेखक कौन है? हरिशंकर परसाई। अगला प्रश्न देखते हैं। मध्य प्रदेश में निम्नलिखित में से किसने पार्लियामेंट्री अवार्ड नहीं जीता है? इनमें से ऐसा कौन सा है जिसको पार्लियामेंट्री अवार्ड नहीं मिला है अब तक? शिवराज सिंह चौहान, अटल बिहारी वाजपेयी, सुषमा स्वराज या फिर अर्जुन सिंह। सभी के सभी मध्य प्रदेश से संबंधित हैं। चलिए आंसर देखते हैं। सही आंसर है ए, यानी कि शिवराज सिंह चौहान को अभी तक पार्लियामेंट्री अवार्ड नहीं मिला है, बल्कि अटल बिहारी वाजपेयी को उन्नीस सौ चौरानवे में, अर्जुन सिंह को सन दो हज़ार में और सुषमा स्वराज को दो हज़ार चार में यह पुरस्कार प्राप्त हो चुका है। कौन सा? पार्लियामेंट्री अवार्ड अभी शिवराज सिंह चौहान को यहाँ पर नहीं मिला है। चलिए आगे बढ़ते हैं, अगला प्रश्न देखते हैं। पुष्प की अभिलाषा के लेखक कौन है? हरिशंकर परसाई, माखनलाल चतुर्वेदी, हजारी प्रसाद द्विवेदी या फिर मैथिली शरण गुप्त। आइए आंसर देखते हैं। सही आंसर बी, यानी कि माखनलाल चतुर्वेदी ने लिखा है पुष्प की अभिलाषा। आपने पढ़ा भी होगा क्लास एट्थ या सेवन्थ में, यहाँ पर हिंदी का ये जो है कविता है पुष्प की अभिलाषा। ठीक है, तो पुष्प की अभिलाषा के लेखक माखनलाल चतुर्वेदी थे। उन्हें पंडित जी भी कहा जाता था। वे एक नाटककार और छायावाद के कवि और लेखक थे। ठीक है, तो छायावादी कवि और लेखक थे कौन? आपके माखनलाल चतुर्वेदी। उन्होंने स्वतंत्रता संग्राम में भी भाग लिया था। किसने? माखनलाल चतुर्वेदी ने। और पुष्प की अभिलाषा इन्हीं की रचना है। अगला प्रश्न देखते हैं। मध्य प्रदेश का कौन सा जिला मैग्नीज अयस्क के लिए प्रसिद्ध है? बालाघाट, छिंदवाड़ा, जबलपुर या फिर मंडला। आंसर देख लेते हैं। सही आंसर है ए, यानी कि बालाघाट जो है वो मैग्नीज अयस्क के लिए प्रसिद्ध है। ठीक है, और तांबे की खानों के लिए भी आपका जो है बालाघाट प्रसिद्ध है। ठीक है, चलिए आगे बढ़ते हैं, अगला प्रश्न देखते हैं। गोटमार मेला मध्य प्रदेश के किस जिले में लगता है? बालाघाट, सिवनी, छिंदवाड़ा या फिर खंडवा। चलिए आंसर देखते हैं कहाँ पर लगता है गोटमार मेला। देखिए आंसर, सही आंसर है सी, यानी कि छिंदवाड़ा जिले में गोटमार मेला का आयोजन किया जाता है। देखिए मध्य प्रदेश के छिंदवाड़ा जिले में गोटमार मेला लगता है। छिंदवाड़ा की घाटी को ड्रोन से देखने पर घोड़े की नाल के समान दिखती है। तो प्रश्न कई बार पूछा गया है कि ऐसी कौन सी घाटी है जो घोड़े के नाल के समान दिखती है, तो छिंदवाड़ा की घाटी जो है वो घोड़े के नाल के समान दिखती है। गोटमार मेला जो है छिंदवाड़ा में ही लगता है। अगला देखते हैं। हरदौल की मनौती मध्य प्रदेश के किस क्षेत्र का लोकगीत है? बुंदेलखंड, बघेलखंड, मालवा या फिर निमाड़। चलिए आंसर देख लेते हैं। तो इसका सही आंसर है ए यानी कि बुंदेलखंड क्षेत्र की जो है लोकगीत है हरदौल की मनौती। कुछ प्रश्न देखते हैं। हरदौल की मनौती मध्य प्रदेश के बुंदेलखंड क्षेत्र का लोकगीत है। यहीं पर राजा हरदौल की जो है समाधि स्थित है, जहाँ पर जो है सैल्यूट किया जाता है और एकमात्र ऐसी समाधि है मध्य प्रदेश की जहाँ पर जो है जो है सलामी दी जाती है रोज शाम को राजा हरदौल की समाधि पर। कहाँ पर स्थित है? तो बुंदेलखंड के जो है आपके ओरछा नामक स्थान पर स्थित है। अगला प्रश्न, ऑल इंडिया रेडियो की शुरुआत मध्य प्रदेश के किस नगर से हुई थी? ग्वालियर, भोपाल, इंदौर या फिर उज्जैन? आंसर देखते हैं। सही आंसर सी यानी कि इंदौर से स्थापना हुई थी, स्टार्ट हुई थी ऑल इंडिया रेडियो की शुरुआत मध्य प्रदेश में। ठीक है, चलिए आगे बढ़ते हैं, अगला प्रश्न देखते हैं। तो ये थे आपके महत्वपूर्ण प्रश्न जो आपके mpgk के संबंधित थे, और भी हम आपके लिए प्रैक्टिस सेट लेकर के आते रहेंगे। mpgk के 20-20 प्रश्न, अधिक से अधिक प्रश्नों को कवर करेंगे, क्योंकि आपका एग्जाम अब नज़दीक आने ही वाला है और mpgk के 30 प्रश्न लगभग आपको देखने को मिलने वाले हैं। साथ ही साथ आपको बता दें, रोज़ सुबह साढ़े सात बजे हम करंट अफेयर की वीडियो लेकर के आते हैं, उसको जरूर देखिएगा, क्योंकि करंट अफेयर की जो भी यहाँ पर प्रश्न बनते हैं, जैसे आपका ई कॉमर्स, ई गवर्नेंस, नई नई योजनाएं जो लागू हो रही है, जो आपकी परीक्षा की दृष्टि से महत्वपूर्ण है, उसको हम डेली बेस पर सुबह साढ़े सात बजे कवर करते हैं। आज भी हमने अपलोड किया है, जाकर के जरूर देखिएगा। सत्रह जून करंट अफेयर के नाम से वहाँ पर आपको देखने को मिल जाएगी। बाकी डेली हम आपके लिए प्रैक्टिस सेट लेकर के आते रहते हैं। एक दो दिन के लिए आपको हो सकता है कल थोड़ी बहुत यहाँ पर दिक्कत का सामना करना पड़ सकता है, मतलब कि हो सकता है एक, एक आध वीडियो यहाँ पर ना आ पाए, उसके लिए हम आपसे अभी से ही क्षमा माफ़ी चाहते हैं, क्योंकि जो है आपका जो स्टूडियो है इसका थोड़ा बहुत यहाँ पर डेकोरेशन वगैरह या फिर ये कह सकते हैं थोड़ा बहुत मैनेजमेंट किया जा रहा है, क्योंकि आपको लग रहा होगा अगल बगल से आवाज़ें भी आ रही होंगी, तो इस वजह से हम यहाँ पर थोड़ा सा मैनेजमेंट कर रहे हैं स्टूडियो का। तो हो सकता है कल एक, एक वीडियो ना आ पाए, या तो करंट अफेयर का या फिर प्रैक्टिस सेट का, उसके लिए हम अभी से ही आपसे माफ़ी चाहते हैं। बाकी परसों से आपके सभी वीडियो और करंट अफेयर की वीडियो आनी स्टार्ट हो जाएंगी। एक वीडियो हम ऑलरेडी आपके लिए mpgk का अलग से लेकर के आएंगे। ठीक है, तो ये वीडियो पसंद आए वीडियो को लाइक कीजिए, दोस्तों के पास शेयर कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल जरूर दबा लीजिए, क्योंकि डेली हम आपके लिए ऐसे ही प्रैक्टिस सेट और वीडियो लेकर के आते रहेंगे। धन्यवाद।